तैत्तिरीय उपनिषद, ब्रह्मानंद वल्ली, अनुवाक संख्या एक। कल हमने शिक्षाध्याय वल्ली का अंतिम अनुवाक पढ़ा था, इसलिए हम पहला अनुवाक ब्रह्मानंद वल्ली का आज पढ़ेंगे। और उस पहले अनुवाक के पहले ही खंड में हमने पढ़ा था सहना ववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यम करवावहै, और फिर हमने पढ़ा था ओम ब्रह्म विदाप्नोति परम तद एषा अभ्युक्ता सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म। एक छोटी सी भूमिका बनाने के बाद उपनिषद अपनी मूल बात पर आती है, जो कि दूसरे अनुवाक से प्रारंभ होती है। और वो मूल बात क्या है कि यदि सच में अध्यात्म में प्रवेश करना है तो हमें अध्यात्म का अर्थ तो कम से कम पता होना चाहिए। अध्यात्म का अर्थ है कि आत्मा को अधिकृत करके जो कुछ किया जाए वो अध्यात्म है। बिल्कुल सरल सी बात है। यानी हम अपनी आत्मा को आधार मान करके अपनी आत्मा के लिए जो कुछ करेंगे वो सब अध्यात्म के अंतर्गत आएगा। इतना सरल है अध्यात्म। लेकिन जब हम अध्यात्म में प्रवेश करते हैं तो एक छोटी सी गलती हमसे हो जाती है, और वो होती है कि हम अपने शरीर को जानना भूल जाते हैं। जबकि नियम क्या कहता है कि जब तक शरीर के बारे में पूरा नहीं पता होगा तब तक अध्यात्म में प्रवेश कैसे करेंगे, क्योंकि अध्यात्म में जीते जागते ही जाना है। अध्यात्म का मतलब एक और भी है कि हम अपनी आत्मा को शरीर के बंधन से अलग करें। शरीर के साथ साथ जो अंतःकरण है, जिनको हम सूक्ष्म शरीर कहते हैं। एक तो स्थूल शरीर है जिसमें हम बंधे हुए हैं, लेकिन ये स्थूल शरीर से भी एक और शरीर है जिसे सूक्ष्म शरीर कहते हैं, जिसमें मन आता है, जिसमें प्राण आते हैं, जिसमें इंद्रियाँ आती हैं। ये सब सूक्ष्म शरीर का भाग है। इन शरीरों को जाने बिना जिनमें कि हम बंधे हुए हैं, उस बंधन से अलग होना संभव कैसे है? नहीं है। मैं जिस रस्सी में बंधा हुआ हूँ, यदि मुझे न पता हो कि वो रस्सी किस तरह से बांधी गई है, उसमें कितनी गांठें लगी हैं, कौन सी गांठ लगी है, तो फिर कैसे उससे खुला जा सकता है? नहीं खोला जा सकता उसको। तो हमें अपने बंधनों की पूर्णतया जानकारी होना आवश्यक है। इसीलिए ऋषि ने सत्यार्थ प्रकाश के नौवें समुल्लास में जब बंधन और मुक्ति की चर्चा की तो उन्होंने सबसे पहले बताया कि बंधनों को जानिए, कैसे बंधनों में फंसे हुए हैं हम। तब उन्होंने कहा कि चार उपाय हैं अध्यात्म के, विवेक, वैराग्य, षटक संपत्ति और मुमुक्षुत्व। जिनमें विवेक किन चीजों का करना है, पहले विवेक आवश्यक है। दरअसल विवेक हमें उन चीजों का करना है जिनमें हम बंधे हुए हैं, जिनसे मैं जुड़ा हुआ हूँ, जो मेरे साधन हैं, जिनका मुझे उपयोग करना है और उन्हीं से अलग हो जाना है। तो फिर वो बताते हैं कि सबसे पहले पाँच शरीरों को जानिए, उसके बाद प्राणों को जानिए। ऐसे करके वो बताते हैं कि एक होता है अन्नमय शरीर या अन्नमय कोश जिसको हम कहते हैं। कोश और शरीर एक ही बात समझिए। एक होता है अन्नमय कोश, फिर होता है प्राणमय कोश, फिर होता है विज्ञानमय कोश। इस तरह से करके वो पाँच कोशों के बारे में जानिए पहले। बिना कोशों को जाने, बिना अपने शरीर की परतों को जाने, हम उससे अलग नहीं हो सकते, संभव नहीं है। बस यही काम तैत्तिरीय उपनिषद कर रही है। तैत्तिरीय उपनिषद जब ब्रह्मानंद वल्ली का प्रारंभ करती है तो पहले अनुवाक में भूमिका बना करके दूसरे अनुवाक से अपनी मूल बात का प्रारंभ करती है। और वो मूल बात क्या है? तो कहते हैं सबसे पहले तस्माद् वा एतस्माद् आत्मनः आकाशः संभूतः। सबसे पहले हम ये जान लें कि ये सब संसार बना, हम भी उस संसार की कड़ी हैं, एक छोटी सी कड़ी, जिसमें सबसे पहले परमेश्वर ने आकाश को बनाया। तस्माद् वा एतस्माद् आत्मनः, उस इस आत्मा से, जिस आत्मा के बारे में हम पहले बता चुके हैं, जिस आत्मा को परम आत्मा भी कहते हैं, उसी आत्मा से सबसे पहले यह आकाशः संभूतः, आकाश बना। उस परमेश्वर ने सबसे पहले आकाश को बनाया। आकाश अर्थात पंच महाभूतों का सबसे पहले महाभूत आकाश बनाया। फिर कहा आकाशाद वायु, फिर थोड़ा और स्थूल एक महाभूत बनाया। उससे पहले की प्रक्रिया नहीं गिना रही है, उससे पहले की प्रक्रिया भी देखेंगे आने वाले प्रकरणों में, वो भी प्रक्रिया आएगी। लेकिन कह रहे हैं सबसे पहले आत्मा से यानी परमात्मा से आकाश बना।
फिर आकाश से, आकाश के बाद आकाशाद वायु, आकाश के बाद वायु तत्व वायु महाभूत बना। वायु हो अग्नि, वायु से अग्नि महाभूत बना। अग्नेः आपह, अग्नि से आपह अर्थात जल बना। और ये सब कैसे बना, इस पूरे को हमने ऋग्वेद आदि भाष्य भूमिका की कक्षा में समझा था। आप में से अधिकतर लोग या लगभग सभी लोग ऋग्वेद आदि भाष्य भूमिका की कक्षा में जोड़ते हैं। और वहाँ हमने जाना था कि किस तरह से सूक्ष्म से स्थूल की ओर संसार बढ़ता है, छोटे से बड़े की ओर संसार बढ़ता है। पहले आकाश सूक्ष्म है, फिर उससे थोड़ी और स्थूल वायु बनी, वायु से थोड़ा और स्थूल अग्नि तत्व बना, अग्नि से थोड़ा और स्थूल जल तत्व बना। फिर कह रहे हैं अद्भ्यः पृथ्वी, फिर उस जल तत्व से पृथ्वी बनी। पृथ्वी ये ग्रह वाली पृथ्वी नहीं, पृथ्वी तत्व जिसको हम मिट्टी कह देते हैं कई बार। पृथ्वी बस एक तत्व का नाम है। तो फिर पृथ्वी बनी। पृथ्वी अर्थात जो भी मिट्टी से बनी जो भी चीज है, मृण्मय जो चीज है, वो पृथ्वी कहलाती। यहाँ तक तो हो गई पंच महाभूतों के बनने की प्रक्रिया। आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। और स्थूल से यदि सूक्ष्म की ओर जाएँ तो ताकि आपको याद हो जाए तो इसलिए मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ। स्थूल से सूक्ष्म की ओर जाएँगे तो क्या होगा? पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश। पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, ये स्थूल से सूक्ष्म की यात्रा है। और आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, ये सूक्ष्म से स्थूल की प्रक्रिया है। यहाँ तक तो पंच महाभूत बने। अब पृथ्वी के बाद निर्माण प्रक्रिया कैसे आगे चली, तो कह रहे हैं पृथिव्याः ओषधयः, पृथ्वी से फिर औषधियाँ बनी। अब इस पृथ्वी से हम मनुष्यों तक के बनने की प्रक्रिया देखिए कैसे बनी। फिर उसके बाद इस पृथ्वी पर बहुत सारी वनस्पतियाँ उगी। यानी मनुष्य का जो जन्म हुआ वो तब हुआ जब सभी चीजें बन चुकी थी, यहाँ पेड़ पौधे बन चुके थे पृथ्वी पर, उसके बाद पशु पक्षी बन चुके थे, तब जाकर के कहीं मनुष्य का जन्म होता है। तो कह रहे हैं पृथिव्याः औषधयः, फिर पृथ्वी से औषधियाँ बनी, औषधियों का जन्म हुआ पृथ्वी पर। मतलब जो मिट्टी तत्व है उससे वनस्पतियाँ उगती हैं, उससे औषधियाँ उगती हैं। फिर कहते हैं औषधिभ्यो अन्नम, उन्हीं औषधियों से अन्न उगता है। औषधियाँ कहते हैं वनस्पतियों को, और उन्हीं औषधियों से, उन्हीं वनस्पतियों से अन्न मिलता है हमें। जैसे गेहूँ का छोटा सा पौधा, आम का पेड़, जो भी भारतीय फलदार वृक्ष हैं सबके सब, जितने भी भारत में छोटे पौधे हैं जो मूल भारतीय हैं, देसी जिनको हम कहते हैं, वो देसी पौधे, देसी फसलें, देसी पेड़ सबके सब अपने समय पर फल देते हैं। लेकिन उस फल देने से भी पहले उनके पत्ते, उनके फूल, उनकी छाल, ये सब हमारे रोगों की औषधि हैं। उदाहरण के रूप में एक पेड़ भारत में पाया जाता है जिसको हम कहते हैं सहजन का पेड़। सहजन का पेड़, उसकी जो बाद में फलियाँ लगती हैं उन्हें दाल आदि में डाल करके खाया जाता है। अंग्रेजी में शायद ड्रम स्टिक कहते हैं। उन्हें दाल में डाल करके खाते हैं और बहुत स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती है। लेकिन उससे पहले देखिए, वो तो अन्न बन गई। जब उसका फल मिल गया तो वो तो अन्न बन गया, लेकिन उस अन्न मिलने से पहले भी उसके पत्ते हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत, वो बहुत औषधि का काम करते हैं। लोग तोड़ तोड़ करके ले जाते हैं, खाते हैं, प्रतिदिन खाते हैं। उसकी छाल, उसके पूरी डाली, जो कोई भाग है पेड़ का वो सब औषधि रूप है। एक पेड़ बहुत आ, पाया जाता है कचनार। कचनार के अगर औषधीय गुणों की सूची पढ़ेंगे तो वो दो तीन पृष्ठ भर जाएँगे, इतना लाभकारी है कचनार। और कहा जाता है कि जो कचनार के फूल पर आगे छोटे छोटे रेशे निकलते हैं, जिनको हम पुंकेसर कहते हैं, वो ठीक वही काम करते हैं जो हमारे लिए कश्मीर या ठंडे प्रदेशों से आने वाला केसर करता है। केसर के जो लाभ होते हैं, जो हम दूध में डालकर, खीर में डालकर खाते हैं, वैसे ही लाभ इस कचनार के फूल पे जो आगे रेशा निकलता है उसके होते हैं। इतना लाभकारी होता है। फूल पत्ते सब लाभकारी होते हैं। और विशेषकर आजकल के जो रोग चल रहे हैं, जिनमें शुगर लोगों को हो गई है, बीपी की समस्या है उनको, बहुत सारी थायराइड की समस्या है, उन समस्याओं में ये पेड़ पौधे बहुत काम आते हैं। तो ऋषि जो उपनिषद के हैं वो लिखते हैं कि पृथिव्याः औषधयः, पृथ्वी पर औषधियाँ जन्म लेती हैं और फिर उन्हीं औषधियों से आगे जाकर के अन्न बनता है। औषधिभ्यो अन्नम, उन पर जो फल लगता है उसके जो दाने होते हैं वो दाने अन्न का काम करते हैं। फिर कहा अन्नाद्रेतः, फिर उस अन्न से शरीर में रेतस का निर्माण होता है। यानी पहली बार तो मनुष्य जैसे जन्म लेता है पृथ्वी के गर्भ से वो लेता ही है, लेकिन मनुष्यों में प्रक्रिया फिर कैसे चलती है, उस अन्न से मनुष्य के शरीर में रेतस बनता है।
इन सब के बाद ही मनुष्य का जन्म होता है। एक तो वह प्रक्रिया कि जब प्रकृति बनने की प्रक्रिया आई तो मनुष्य का जन्म कब होगा? औषधि और अन्न के बाद। औषधि बनेगी, अन्न बनेगा, उसके बाद जन्म होगा। लेकिन अगर स्वाभाविक आज की जो प्रक्रिया है उसके अनुसार देखें तो भी अन्नाद रेतः, भोजन से रेतस बनता है। रेतस अर्थात शरीर की जनन धातु जो आगे नई संतति को जन्म देती है, वह धातु जो हमारे शरीर का निचोड़ होती है, जो हमारे शरीर का सार होती है। एक बात मैं यहाँ और विशेष स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि इस पूरी प्रकृति में आप कहीं भी देख लीजिएगा, कहीं पर भी हमें लगता है कि संभवतः मांस खाने से शरीर में बल अधिक बढ़ता है, मांस खाने से, पर ऐसा नहीं होता। शाक में जो शक्ति है वो कहीं पर नहीं है। अगर आप ऊर्जा का की चेन देखें, श्रृंखला को देखें तो बड़ी कमाल की है। सबसे पहले ऊर्जा का स्रोत है सूर्य। सूर्य से जो द्वितीय ऊर्जा के स्रोत के रूप में काम करते हैं वो होते हैं पेड़ पौधे। वो सूर्य से सीधे ऊर्जा लेते हैं, मूल स्रोत सूर्य है, वो सीधे ऊर्जा लेते हैं, ऊर्जा को बटोरते हैं, फिर उन पेड़ पौधों को खाते हैं शाकाहारी जानवर, जैसे हिरन खाते हैं, गाय खाती है, हाथी खाता है। और सबके पास अपनी अपनी तरह की शक्ति होती है। हाथी बल में बहुत बड़ा होता है, जो आपने भैंसे देखे होंगे उनमें बहुत बल होता है, किसी में फुर्ती बहुत अधिक होती है, किसी के शरीर में वो योग्यता होती है कि उस घास को खा करके अमृत तुल्य दूध बना करके देती है। सब में अपनी अपनी योग्यता होती है। फिर उनसे आगे जाकर के चौथा स्रोत तैयार होता है, वो होता है मांसाहारी प्राणी, शेर, चीता, बाघ, ये सब तैयार होते हैं, सियार, ये सब मांसाहारी जानवर तैयार होते हैं। अब सोचिए जो ऊर्जा के स्रोत में जो मूल ऊर्जा पेड़ पौधों को मिली, उसमें से भी थोड़ा कट छट करके बंट करके उस ऊर्जा जो कि पत्तों में सिमट गई है, पत्तों में इकट्ठी हो गई है, उन पत्तों को खाते हैं शाकाहारी प्राणी, उन तक पहुँचती है, उनके शरीर में वो ऊर्जा जाती है, और तब जाकर के कहीं चौथे पड़ाव पर आते हैं मांसाहारी प्राणी। सोचिए जो ऊर्जा के इस श्रृंखला में, इस चेन में एनर्जी के चौथे स्थान पर आते हैं, हमें लगता है वो अधिक ताकतवर होंगे। नहीं, वो ताकतवर नहीं होते, वो क्रूर होते हैं। हमें लगता है वो ताकतवर है, नहीं, मांस खाने से क्रूरता आती है, ताकत नहीं आती।
अगर ताकत आती है तो सूर्य सबसे पहला स्रोत है, सबसे पहला आ, सोर्स है ऊर्जा का, एनर्जी का। तो फिर वहाँ अधिक ऊर्जा होगी ना, और उससे जो एकदम पहली बार ऊर्जा ले रहे हैं उनमें अधिक ऊर्जा होगी, पेड़ पौधों में अधिक ऊर्जा होगी। इसीलिए तो पेड़ पौधों की ऊर्जा देखिए किस तरह से काम करती है, जानवरों की ऊर्जा वैसे काम नहीं करती। पेड़ पौधों की ऊर्जा का इतना कमाल का उदाहरण है कि अगर आप एक डाली काट दें तो दूसरी डाली अपने आप उग जाती है। दुनिया के किसी प्राणी में ये योग्यता नहीं है सिवाय कुछ जलचर प्राणी के। जो समुद्र में रहने वाले जलचर प्राणी हैं, अगर उनको छोड़ दिया जाए तो बाकी वो भी एक दो ही हैं, सब नहीं है। या फिर धरती पर रहने वाले भी कुछ केचुआ आदि प्राणी हैं जो कट जाने के बाद भी दूसरे शरीर को भी चला लेते हैं, उनके दूसरे शरीर में भी आत्मा प्रवेश कर जाती है, इतना योग्य शरीर होता है उनका। कमाल की बात यह है कि वो भी मिट्टी खाते हैं। हमें लगता है मांस खाते हैं वो, नहीं। अब सोचिए कि पेड़ पौधे कितने कमाल के होते हैं कि अगर एक डाली काट दी जाए तो डाली दोबारा उगने लगती है। ये होती है ऊर्जा। ऊर्जा का मतलब ये नहीं होता कि किसी को मार करके पटक देना, नहीं। ऊर्जा का मतलब होता है कि आप कितने अच्छे से सरवाइव कर सकते हैं। सोचिए अपने शरीर का अंग दूसरा बनाना, हमारे पास ये क्षमता होती तो हम तो कितने ही आत्मविश्वास में जीते। आज हम ट्रांसप्लांट करवाते हैं शरीर का कोई भी अंग, लाखों रुपए खर्च होते हैं, लाखों से भी अधिक हो जाते हैं कई बार तो। और पेड़ वो काम स्वतः करता है, पेड़ अपने आप अपने अंगों को तैयार करता है, अंगों का निर्माण करता है। हमारे शरीर में केवल त्वचा तो बन जाती है, उतना तक तो हमारा शरीर कर लेता है कि त्वचा यदि कहीं से कट जाए तो दोबारा त्वचा बन जाएगी, या वेस्ट जो हमारे शरीर का कचरा बाल हैं वो बाल कट जाएँ तो दोबारा उग जाएँगे, नाखून कट जाएँ तो दोबारा उग जाएँगे, पर अंग दोबारा नहीं उगता। एक बार कान कट जाए नया कान नहीं बनेगा, हाथ कट जाए नया हाथ नहीं बनता, वो एक बार ही बनता है। लेकिन जो पेड़ पौधे अपने नए नए अंग बना लेते हैं, सोचिए उनमें कितनी ऊर्जा भरी पड़ी होगी। ऊर्जा का मतलब ही है नई संरचना करना, नया निर्माण कर देना। वो शुद्ध ऊर्जा है जो पेड़ों ने सूर्य से ली है, इसलिए वो ताकतवर है, वो बलवान है, वो सरवाइव करते रहते हैं, वो जीने के लिए लड़ते रहते हैं और जीत जाते हैं उसमें। आप कभी बेलों को देखिएगा, जिसको हम अमृता कहते हैं, जो कि गिलोय भी कही जाती है, उसको हमारे ऋषि उद्यान में ही जब उस बेल को कहीं सामान्य भूमि पर भी डाल देते हैं तो वो वहीं से उगना प्रारंभ हो जाती, उसे तो भूमि की आवश्यकता भी नहीं है, इतनी ऊर्जा होती है उसके भीतर। तो ये जो ऊर्जा के स्रोत के रूप में सबसे पहले आते हैं पेड़ पौधे, फिर उनसे बनता है अन्न, यानी वो पेड़ अपने पूरे शरीर का एक सार निकाल करके देता है।
वो सार होता है उसका बीज, जो कि फल के भीतर होता है। अब आप कहेंगे क्यों? ऊर्जा का सार, जो एनर्जी का पूरा का पूरा बल्क में हमारे पास एक स्रोत आता है, तो वो तो फल होना चाहिए, हम तो फल ही खाते हैं। नहीं, फल नहीं होता वो। सारी ऊर्जा पेड़ बीज में समेट करके आगे बढ़ाता है। तो आप सोच रहे होंगे कि ये फल क्या बला होती है। फल तो दरअसल वो बीज सही जगह तक पहुँच जाए इसका माध्यम होता है। फल में जो चारों ओर गूदा होता है, जिसे हम लोग खाते हैं, जैसे आम है, सेब है, हम जो आम और सेब को काट करके खाते हैं, ऊर्जा उसमें होती है, निश्चित रूप से पर्याप्त ऊर्जा होती है, पर उससे भी कई गुना अधिक ऊर्जा उसके बीज में होती है। कई बार वो खाने योग्य होता है, कई बार वो मनुष्यों के खाने योग्य नहीं होता, लेकिन पेड़ की अंतिम ऊर्जा उसी बीज में छिपी हुई है। और कैसे? देखिए, फलों में निश्चित रूप से मैं मानता हूँ ऊर्जा भी है, लेकिन आज का विज्ञान गणित क्या कहता है? विज्ञान आज का ये कहता है कि जब पेड़ एक बीज को तैयार करता है, तब पेड़ की सबसे बड़ी जिम्मेदारी, सबसे बड़ा दायित्व होता है उसे सही स्थान तक पहुंचाना, ताकि वो मिट्टी तक पहुँच जाए। अब कोई फल टूट करके गिरा, टूट करके गिरा तो मान लो पानी में गिर गया, बेकार हो जाएगा। कहीं और अनुपजाऊ स्थान पर गिर गया, बेकार हो जाएगा। तब पेड़ अपने फलों में से, जिसके अंदर बीज है, उस बीज के चारों ओर एक गूदा तैयार करते हैं, एक लेयर तैयार करते हैं, जिसको हम फल कहते हैं। और उसमें से सुगंध आती है, उसमें स्वाद आता है। किसको? पक्षियों को आमंत्रित करने के लिए, ताकि वो पक्षी उस फल को तोड़ें, तोड़कर खाएँ और दूर दूर तक ले जाकर के गिरा दें, ताकि मेरी वंश वृद्धि हो सके, ताकि इसके अंदर का जो बीज है वो जन्म ले सके। फल तो केवल इसलिए होता है, किस लिए? इनविटेशन के लिए, पक्षियों को इनविटेशन मिल जाए ताकि कि भाई आओ, आकर के इसको खाओ। और बीज को फिर पक्षी ही तो ये काम करते हैं, इधर उधर बीजों को फैला देते हैं। यही काम होता है मूल रूप से पक्षियों का। और उन पक्षियों को आमंत्रित करने के लिए भी तो कोई लालच चाहिए, तो वो फल का लालच होता है। पेड़ का मुख्य उद्देश्य फल तैयार करना नहीं होता, पेड़ का मुख्य उद्देश्य बीज को दूर तक पहुंचाना होता है। उसके लिए वो ऐसी लेयर तैयार करता है अपने बीज के चारों ओर, ताकि पक्षी लालच में आए, उसे खाएँ और दूर तक ले जाएँ। और मैं क्यों कह रहा हूँ कि वो बीज ही एनर्जी का, ऊर्जा का पूरा भंडार है, तो वो इसलिए क्योंकि सोचकर देखिए, हम शाकाहारी लोग, शाकाहारी क्या मांसाहारी के लिए भी सबसे अधिक ताकतवर चीज क्या है? तो सुबह उठता है कोई व्यक्ति बादाम खाता है, सुबह उठ करके कोई व्यक्ति काजू खाता है, अलग अलग चीजें लोग खाते हैं। लेकिन ये जो काजू बादाम आदि होते हैं जिनको हम ड्राई फ्रूट्स के नाम से जानते हैं, सूखे मेवे के नाम से जानते हैं, जरा सोच कर देखिए ये क्या है। अरे बीज ही तो हैं। ये बीज हैं दरअसल, जिनको खा करके या जिनके लिए वैद्य कहते हैं कि इनको खाओगे तो ताकत बहुत आएगी। ये क्या है? ये उस पेड़ के बीज हैं, सार हैं उस पेड़ का। और देखिए, जो हम सामान्य जीवन में भोजन करते हैं, रोटी आदि खाते हैं, वो क्या है? भाई जो अनाज हम खा रहे हैं वो अनाज क्या है? अरे बीज ही तो है उस फसल का, और कुछ थोड़ा ही है, बीज है। या जो हम दालें खा रहे हैं वो दालें क्या हैं? उस फसल का बीज है। चावल क्या है? चावल फसल का बीज है। तो गेहूँ फसल का बीज है, चावल फसल का बीज है, दाल फसल का बीज है। यानी जो कुछ हमारे भोजन में सम्मिलित है वो बीज है। दरअसल हम बीज खाते हैं। क्यों? क्योंकि पेड़ अपने सार के रूप में, निचोड़ के रूप में एक बीज तैयार करता है। यद्यपि मनुष्य उस बीज को खा करके और फसल समाप्त नहीं करता, मनुष्य बुद्धिमान है, वो एक बीज नहीं बल्कि अरबों बीज उगाता है, उनमें से अधिकतर स्वयं खा लेता है और कुछ संभाल करके रखता है ताकि ये बीज आगे पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहें और नई नई फसल हम लगाते रहें। यद्यपि ये बीज इस लिए बने हैं, देखो, जिस बीज पर भरोसा होता है कि हाँ ये परमेश्वर की व्यवस्था देखिए, जिस बीज पर भरोसा है कि ये मनुष्य के लिए ही बना है शुद्ध रूप से, खाते पशु पक्षी भी हैं लेकिन मूल रूप से मनुष्य के लिए बना है, उसके लिए उस पर कि वो दूर तक पहुँचे, उसे दूर तक ले जाया जाए, ऐसी व्यवस्था नहीं की कि उस बीज के चारों तरफ कोई बड़ी लेयर, जैसे आम के बीज के चारों तरफ बहुत सारा गूदा होता है ताकि कोई पक्षी आए, या जामुन के फल के चारों ओर कोई पक्षी आए, तोड़े, खाए और दूर तक फेंक दे, ताकि बहुत दूर दूर तक नए पेड़ों का जन्म हो। तो ऐसा गेहूँ के चारों ओर नहीं है, ऐसा दालों के चारों ओर नहीं है, ऐसा चावलों के चारों ओर नहीं है, क्योंकि ये मनुष्य का मुख्य भोजन है और मनुष्य बुद्धिमान है, उसे लालच की बहुत आवश्यकता नहीं है। लालच नहीं भी होगा तो भी वो चावलों को खाएगा और बचे चावलों को बचा करके अगले साल फसल के रूप में प्रयोग करेगा, वो फसल को समाप्त नहीं होने देगा। लेकिन हाँ, जो जंगली फल हैं उन फलों के लिए परमेश्वर ने व्यवस्था की है कि कोई पक्षी आए, उन्हें खाए और बीजों को दूर तक पहुँचा दे, ताकि सारे बीज कहीं पानी आदि में गिर करके या फिर अनुपजाऊ भूमि में गिर करके बेकार ना हो जाए। तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन होता है कि यहाँ नहीं तो कहीं और।
अरबों में से पाँच बीज तो उगेंगे कम से कम, ऐसा श्योर होना चाहता है पेड़, इसलिए ये सब होता है। तो ये जो प्रक्रिया है ना, औषधिभ्यो अन्नम अन्नाद रेतः, अन्न से रेतस का जन्म होता है, वो इसलिए क्योंकि ये जितना भी अन्न है वो क्या है, वो वनस्पति का औषधि का निचोड़ है, सार है। क्या है? बीज ही तो है अन्न, और क्या है? बीज। और इस बीज से एक और बीज बनता है जो कि शरीर की अंतिम धातु कहलाती है, स्त्री और पुरुष दोनों में बनता है, वो रेतस कहा जाता है उसे। और इस धातु से फिर एक नए मनुष्य का जन्म होता है, अन्नाद रेतः रेतसः पुरुषः। फिर उससे एक आत्मा के लिए एक शरीर बनता है। एक आत्मा अपने शरीर को लेकर के जन्म लेती है, पुरुष जन्म लेता है। पुरुष माने वो जेंडर वाइज पुरुष नहीं है, मेल फीमेल वाला पुरुष, मतलब एक आत्मा शरीर में जन्म लेती है उसके माध्यम से, अन्नाद रेतः। फिर कह रहे हैं रेतसः पुरुषः स वा एषः पुरुषो अन्न रसमयः। इसलिए यह जो पुरुष है, यानी हम जो आत्मा है, चाहे स्त्री चाहे पुरुष, चाहे पशु चाहे पक्षी, वो सब पुरुष कहलाएँगे। लेकिन इनमें से जो मनुष्य पुरुष हैं, मतलब मनुष्य आत्माएँ हैं जिन्होंने मनुष्य के रूप में जन्म लिया है, मनुष्य शरीर में जन्म लिया है, वे आत्माएँ चाहे स्त्री चाहे पुरुष, अन्न रसमय, अन्न रसमय हैं, अन्न और रस से घिरे हुए हैं। अरे अन्न से ही पूरा हमारा शरीर बना है, क्योंकि अन्न को खा करके उससे रस बनता है, तो ये शरीर पूरा अन्नमय और रसमय है। तो इसकी बाहरी लेयर तो हमें क्लियर हो गई। हमारे शरीर में जो स्थूल शरीर है, और अगर कोशों की दृष्टि से कहें तो सबसे पहला ही जो कोश है अन्नमय कोश। जब हम नौवें समुल्लास में पढ़ेंगे तो वहाँ कोश है, तो पहला कोश है अन्नमय कोश। उसे अन्नमय कोश क्यों कहा गया? क्योंकि वो अन्न से बना है। मेरा जो बाहरी शरीर है, ये जो मांस है, त्वचा है, हड्डियाँ हैं, ये सब अन्न से बनी हुई है, इसलिए इस पूरे शरीर को कहा जाता है अन्नमय कोश। और इसी बात को उपनिषद कह रही है, ये बाहरी शरीर है अन्न रसमय, अन्नमय रसमय। फिर आगे कहा तस्य इदमेव शिरः अयम दक्षिण पक्षः अयम उत्तर पक्षः अयम आत्मा इदम पुच्छम प्रतिष्ठा। कुछ चीजें गिनाई हैं आगे। इस शरीर में एक तो सिर है, तस्य इदमेव शिरः, एक तो सिर है माने सबसे ऊँचा भाग है। फिर कहा अयम दक्षिण पक्ष, अयम दक्षिण पक्ष, ये दायां वाला पक्ष है, दायां वाला भाग है। अयम उत्तर पक्ष, ये उत्तर वाला भाग है, बायां वाला भाग है। अयम आत्मा, यह इसकी आत्मा है। और इदम पुच्छम, यह इसकी पूंछ है, पूंछ माने अंतिम सिरा है।
तो कुल मिलाकर के पाँच चीजें यहाँ पर गिनाई, उनके नाम नहीं लिखे, नाम आगे लिखेंगे, क्योंकि ये तो बेस बता दिया, ये हमारे शरीर का बेस बता दिया। अब इस शरीर के बेस को, आधार को हम कई एंगल से समझेंगे। आगे आने वाली जो अनुवाक होंगे उनमें इस आधार को कई भागों में बांटा जाएगा कि देखो इसी को आप इस रूप में भी देख सकते हो, इस रूप में भी देख सकते हो, इस रूप में भी देख सकते हो। तो हर जगह पर एक सिर होगा, एक दक्षिण पक्ष होगा, एक उत्तर पक्ष होगा, एक आत्मा होगी, एक उसका अंतिम सिरा जिसको हम पुच्छ पूछ कहते हैं वो होगा। तदपि एषः श्लोको भवति। और इस बात को एक अगले श्लोक में, अगली सूक्ति में समझाया गया है, जिसमें स्पष्ट लिखा है कि क्या तो सिर है, क्या दक्षिण पक्ष है, क्या उत्तर पक्ष है। क्या है सिर, दक्षिण पक्ष, उत्तर पक्ष, आइए समझते हैं। अगले वाले अनुवाक में जहाँ पर समझाया गया है अन्नाद्वै प्रजाः प्रजायन्ते, कि सबसे पहले तो अन्न को आधार मान करके अगर देखेंगे तो हमारे शरीर में सिर क्या है, तो उन्होंने स्पष्ट रूप से दूसरे खंड ख में लिखा है, आपके पास पुस्तक है तो आप देख सकते हैं। खंड ख में उन्होंने लिखा तस्य प्राण एव शिरः। हमारा जो अन्नमय कोश है, बाहरी शरीर है, उसका शिरा मतलब उसका मुख्य भाग, ऊपर वाला भाग है प्राण, मानो कि प्राण ने उसे संभाल रखा है। फिर कहा व्यान एव दक्षिण पक्ष, जो दूसरा प्राण है जिसको हम व्यान कहते हैं, प्राण के बाद आता है, कह रहे हैं वो व्यान मानो दक्षिण पक्ष है, क्योंकि वो संपूर्ण शरीर में व्याप्त है। दक्षिण मतलब दक्षता का काम, मुख्य काम उसी के जिम्मे है, वो पूरे शरीर को संभाल कर रखेगा। फिर कहा अपान उत्तर पक्ष, बायां पक्ष, बायां पक्ष है अपान जो कि पूरे शरीर से कचरे को बाहर निकालता है। फिर कहा आकाश आत्मा, और इस शरीर की जो आत्मा है, इस शरीर का जो आधार है वो कहा गया आकाश, जहाँ आत्मा रहती है जिसको हम हृदय आकाश कहते हैं। तो वो स्थान की बात चल रही है। हमारे शरीर में जो भौतिक चीजें हैं, अन्नमय कोश से बना जो शरीर है, उसका सिर है प्राण, उसका दक्षिण पक्ष है व्यान, उसका उत्तर पक्ष है अपान, उसका आत्मा है आकाश, और जो पृथ्वी तत्व है वो उसकी पुच्छम, पुच्छम माने मानो अंतिम सिरा है, पूछ, प्रतिष्ठा आधार है उसका। तदपि एषः श्लोको भवति। और इसी बात को अगले श्लोक से समझेंगे, लेकिन अभी तक तो हमने ख खंड वाला श्लोक ही नहीं समझा है। क्यों? क्योंकि इसका केवल हमें सिर, दायां पक्ष, बायां पक्ष और आत्मा, पुच्छ आदि को समझना था, लेकिन यही आगे आने वाले हर अनुवाक में बताएँगे कि देखो इस एंगल से, इस नजरिए से देखा जाए तो सिर ये है, दक्षिण पक्ष ये है, उत्तर पक्ष ये है। आने वाले अनुवाकों में हम उसको अच्छे से पढ़ेंगे। अभी तो इतना समझिए कि एक आधार बनाया है शरीर का कि देखो शरीर बना कैसे। तो पहले आकाश, आकाश से वायु, वायु से अग्नि, अग्नि से जल, जल से पृथ्वी, पृथ्वी से औषधियाँ, औषधियों से अन्न, अन्न से रेतस, रेतस से मनुष्य का जन्म होता है। और यह इसीलिए मनुष्य अन्न और रसमय शरीर वाला कहा जाता है। अब आगे जाकर के इसमें अन्न का कितना महत्व है वो खंड ख में हम पढ़ेंगे। उसी प्रकार से उसके बाद में प्राणों का क्या महत्व है वो हम तीसरे अनुवाक में पढ़ेंगे। तो अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश और फिर आनंदमय कोश, इन पाँचों की अलग-अलग अनुवाक में व्याख्या होगी, अलग-अलग खंड में व्याख्या होगी। अभी तो केवल आधार बना है। कल हम, कल तो नहीं, परसों, कल तो रविवार है, परसों हम अन्नमय कोश को समझेंगे कि हमारे शरीर का अन्नमय कोश कैसा है और उस अन्नमय कोश में क्या सिर है, क्या दायां पक्ष है, क्या बायां पक्ष है। ऐसे एक एक खंड में बड़ी डिटेल से पाँचों कोशों को समझाया जाएगा। इसलिए हम क्योंकि विस्तृत प्रकरण है तो इसको आने वाली कक्षा में ही पढ़ेंगे। अभी को हम कक्षा को यहीं विराम देते हैं।